किताब जो होती हैं वो होती हैं टूल्स जो नॉलिज का ट्रांसफर करती है इधर से उधर यानि कि उन किताब के अंदर कुछ जानकारी है वो जानकारी का माद्ध हमें वो जानकारी एक जगे से दूसरी जगे आ सकती है बसरते आप उन अक्षरों को खोलना जानते हों यानि आप पढ़ना जानते हूं अगर उन अक्षरों को लिखे हुए किसी भी भासा में हो सकते हैं अगर वो अक्षर आप खोलना जानते हैं तो उसे पढ़ सकते हैं किताब में जो जानकारी होती है वो जानकारी लिखने वाला तीन तरह से लिखता है एक तो उसके पास होता है सोत ग्यान, सोत ग्यान का मतलब है इसको शुरोत भी बोल सकते हैं बाद में या सोत ग्यान का मतलब है जो सुना हुआ और देखा हुआ ग्यान होता है यानि कि उसने कहीं से देखा है, कहीं से पढ़ा है, कोई वीडियो देखी है, कोई पिक्चर देखी है, कोई किताब पढ़ी है, बहुत सारी किताब पढ़ी है, टीवी देखा है, या रेड रेडियो सुना है, या खवार पढ़ा है, या कोई दादी से, अम्मा से सुना है, य उसके अधार पर वो मन में आगे बढ़ता है तो जब लिखने वाला किताब लिखता है तो वो अपने पूरे जानकारी पूरे ग्यान का चिंतन करता है और उसको चिंतन करने के बाद अनुभब करे या ना करे कैसों में करकी सकता है तो इन सब का निचोड करके वो एक किताब किताब लिखने वाले का एक उद्देश से, वो उद्देश से क्या है, वो आगे वालों को पढ़ाना चाहता है, सिखाना चाहता है, अपने अनुभब बताना चाहता है, अपनी जिग्या से मढ़ाना चाहता है, कोई ब्यापार करना चाहता है, या बहुत सारी बात हैं हो सकती और एक negative उदेश से लेकर positive कूझ से उक्ता है। सब्यक्ट बहुत सारे उद्दे से किताबों के होते हैं हजारों उद्दे से हजारों बात है तो जब आप कोई किताब आप ले लेते हैं तो आप ये देखिए कि आपको उसकी आउशकता किस निया पड़ी है पहले बात दूसरी बात ये है कि आप यह देखिए कि लिखने वाला, जो इसमें लिख रहा है, वो Preface से पता चल जाता है जो सुरू में Preface लिखा होता है, जिसमें दो शब्स बोलते हैं उससे पता चल जाता है कि किताब के अंदर क्या है किताब के पहले तीन पढ़ने पढ़नेंगे बाद आपको यह पता चल जाता है किताब आपके लाइक है या नहीं है किताब को कभी भी 100% सच नहीं मानना चाहिए क्योंकि 100% सच इसलिए नहीं है जिसने लिखी है उसके लिए तो वो 100% सच है मगर जिसने जो वो पढ़ रहा है उसके लिए वो 100% सच नहीं है इसलिए किताब के उपर कभी भी blind faith नहीं करना चाहिए अंद विस्वास नहीं करना चाहिए इस बात के उपर नहीं अडिक होना चाहिए कि फलानी किताब में लिखा हुआ है तो ठीक होगा typing mistake हो सकती है अगर कोई data है तो typing mistake में वो गलत भी हो सकता है किसी ने कोई बात लिखी है तो अपने उद्देश से साधने के लिए अपनी बात को मनवाने के लिए अपने तर्क वितर्क देगा वो तकि आप उसकी बात में आए उसकी समुदाय में या उसके influence में आ जाए या उसकी company में आ जाए या उसके बातों में आ जाए उसको लाब हो तो आपको सचेत रहना पड़ेगा 24 घंटे कि जो किताब आप पड़ रहे हैं वो किताब कहां तक आपके हिसाब से, आपकी जरुत के हिसाब से, आपके उद्देश के हिसाब से खरी उतरती है या नहीं उतरती है, या कहने वाला कहीं उसमें उल्टी जानकारी तो नहीं परोसरा है और आप ये दम भरें कि मैंने तो एक किताब में पढ़ाता है ये सच होगा किताब मनुस्य के द्वारा बनती है और मनुस्य आप जानते हैं कितने प्रकार के रोग कैसे होते हैं भगनवान बुद्ध ने बताया है कि 52 प्रकार का जो Material Circumtrances या इस्तिती होती है वो 121 प्रकार का मूड बनाती है मनुस्य का 121 प्रकार की बातें मन की उस किताब में डाली चाल जा सकती है दुनिया में जो चलती है इसलिए किताब को बहुत साबधानी से पढ़ना चाहिए और ये मान के पढ़ना चाहिए कि ये जो किताब पढ़ रहा हूँ जो इसका writer है मैं उसके brain को पढ़ रहा हूँ उसके दिल में क्या है उसको पढ़ रहा हूँ वो क्या कहना चायता है वो मैं देख रहा हूँ वो हमसे क्या करवाने की उम्मीद करता है वो मैं देख रहा हूँ कितावें बहुत तरह की होती है जैसे एथियासिक किताब के अंदर एथियासिक तथे देंगे आप एथियासिक तथे चेक कर सकते हैं दूसी किताब उसे या आजकल बहुत वीडियो और मद्ध में खुद जाजा के भी एक होती है पुरानिक पुरानिक जो होती है उनका कहीं जगे और थियास के वारे में जानकारी समय के वारे में नहीं होता बस वो ऐसे शार्ट होती है एक वार इसने ऐसा कहा एक राजा था एक रानी थी वो एक वार एक वार बोलेंगे एक जगे थी एक वार थी ना जगे बताएंगे ना उसका प्रमार्ण होगा, ना समय बताएंगे ना उसका प्रमार्ण होगा, उसमें कोई प्रमार्ण नहीं होता एक उपन्यास कहानी होती है, जो आपके मरुजन के लिए होती है, एक नाटक कार होती है सबी में जानकारियों होती है बच्चों की स्कूल की किताबे होती है कॉलेज के स्कूल किताबे होती है हायर एजू किसन की होती है जिसमें एक ही सब्जेक्ट की बहुत बारीक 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 जानकारियों होती है एक आपकी सरीर के लिए अच्छी होगी ये का आपकी सरीकले खराब होगी दार्शने किताबे होंगी जिसमें आपका पूरा दर्शन होगा, वो दर्शन हजारों प्रकार का होगा, एक प्रकार का दर्शन दूसरे प्रकार की दर्शन को काटेगा एक प्रकार की दर्शन दूसरे प्रकार की दर्शन की और्गनेजिसन का ब्रेन है वो आपके देश के लिए आपके लिए, आपके मुल्क के लिए आपके परवार के लिए क्या लावदायक है या नहीं जो किताब पुरी दुनिया के लावदायक होती है वो मनुस्थे के लावदायक होती है जो किताब कुछ मन उसे के लिए लाब दैक होती है वो पूरी दुनिया के लिए लाब दैक नहीं है तो वो किताब यूनिवर्सल नहीं होती है धन्यवाद जो किताब यूनिवर्सल नहीं होती है जो किताब यूनिवर्सल नहीं होती है